आप लोगों को बताऊंगा कैसे आप ग्रो में UPI सेट कर सकते हैं। नमस्कार, मेरा नाम है विकास और आप देख रहे हैं BIKASH TECH। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहले आपको प्ले स्टोर में जाके ग्रो ऐप्स को इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद आपका जो डीमैट अकाउंट है वो लॉगिन कर लीजिएगा, यानी आपका मोबाइल नंबर जो है उस नंबर देके आप लॉगिन कर लीजिए। इसके बाद देखिए नीचे में एक ऑप्शन मिल जाएगा पी, पी ऑप्शन पे क्लिक करना है। पी ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद इधर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा setup groww UPI, इधर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ टाइम आपको वेट करना है और इस तरफ से आपका जो नंबर है नंबर को वेरीफाई करेगा। उसके बाद देखिए डिवाइस वेरिफिकेशन कंप्लीट होने के बाद आपका जितना भी सारा बैंक अकाउंट है इधर आ जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, कंटिन्यू वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है। कंटिन्यू वाला ऑप्शन पे जब आप क्लिक करेंगे देखिए आपको ये कौन सा अकाउंट प्राइमरी रखेंगे ये बता रहा है। आपका जो प्राइमरी अकाउंट रखना चाहते हैं वो आप चूज कर सकते हैं। तो हमारा स्टेट बैंक है तो मैं इसको रख के ही मैं कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। इसके बाद देखिए तो ये जो है सेटअप हो चुका है। अभी हमारा ग्रो जो है सिस्टम एक्टिव हो चुका है। ग्रो का UPI से आप पेमेंट कर सकते हैं। मैं आप लोगों को बताऊंगा तो और भी कुछ बैंक अकाउंट था जो ऐड नहीं हुआ है, तो आप कैसे ऐड करेंगे। पहले आपको जाना है इधर UPI मोर ऑप्शन पे क्लिक करना है। UPI मोर ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद इधर आपको ऑप्शन मिल जाएगा add bank account. Add bank account पे क्लिक करने के बाद आपका जो बैंक अकाउंट दिया गया है आप इधर सर्च करके अपना बैंक अकाउंट ऐड कर सकते हैं। तो चलिए मैं पेटीएम सर्च कर लेता हूँ। देखिए ये हमारा अभी सर्च किया और ये देखिए पेटीएम ऐड हो चुका है, पेटीएम अभी ऐड हो चुका है। तो पेटीएम को आप प्राइमरी करना चाहते हैं, इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको इधर एक ऑप्शन मिल जाएगा मेक प्राइमरी अकाउंट। इधर क्लिक करने से देखिए आपका जो अकाउंट है पेटीएम अकाउंट प्राइमरी हो जाएगा। इसी तरफ से आप UPI setup कर सकते हैं ग्रो में। अभी मैं आप लोगों को बताऊंगा तो पेमेंट आप कैसे कर सकते हैं। पेमेंट करने के लिए आपको क्या करना है आप देखिए मैं आपको बताऊंगा। ऊपर में ऑप्शन है scan and pay. Scan and pay में क्लिक करने के बाद आप किसी पर्सन को क्यूआर कोड स्कैन करके पेमेंट कर सकते हैं। तो हमारे पास अभी क्यूआर कोड कुछ नहीं है। इसके बाद मोबाइल नंबर टू पे कर सकते हैं, जिसका Groww App है उसके साथ पेमेंट कर सकते हैं। इसके बाद बैलेंस चेक कर सकते हैं। मैं आप लोगों को बताऊंगा तो इधर से बहुत सारा बिल पेमेंट कर सकते हैं, बहुत सारा टाइप का बिल पेमेंट, फास्टैग है, मोबाइल रिचार्ज है, डीटीएच है, इसके बाद कार्ड है, बहुत सारा ऑप्शन है। व्यू ऑल पे क्लिक करके बहुत सारा पेमेंट आप कर सकते हैं इधर से। तो इसी तरफ से ग्रो को आप यूज कर सकते हैं UPI सिस्टम पे। वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, दूसरे शेयर कर लीजिए। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अच्छा रहिए, नमस्ते।